आप सभी विद्यारतियों का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनेंदन यह विद्यारतियों बीए फाइनल राजनिटी विज्ञान जिसके आपके फस्ट पेपर होता है पास्तात्य राजनिटिक विचारक या पास्तात्य राजनिटिक चिंतन या पास्तात्य राजनिटिक प्रेटो को आज हम पार्ट पड़ेंगे इसमें आपके प्लेटो एकदम on tips हो जाएगा यानी प्लेटो के बारे में पूरी चान करे ऊजाएगी एक बात आपसे और बता दूँ कि ये पार्ट आपके लिए जो नेट जारा फियर दिया आप करते हैं पॉलिटी से आगए जो तयारी करते हैं उसके लिए भी प्लेटो में से प्रस्ट पुछे जाते हैं प्लेटो जो है ये बहुत अधिक मैत्वकून है और ये आपके एकजा प्लेटो का प्रीचे देख लेते हैं प्लेटो के बारे में सबसे पहले क्या बात लिखी हुई है कि इसा पूरू चोथी और पांच्वी सताब्दी ना केवल प्राचिन यूनान के लिए एक स्वाण युग था बलकि मानव इक्यास के लिए एक गौरवशाली युग था च प्लेटो अरस्तु जेसे महांदार्षनिक भी उस समय हुए थे अपने भारत में भी जो है उस समय जो है यूँ कह सकते हैं कि इस प्रकार के महान दिव्य महापुरुश हुआ करते थे तो प्लेटो है जो प्लेटो कोन था प्लेटो का जीवन परिचा आपको पता दूँ प् पिता का नाम था अरिस्तोन मा का नाम था पेरिकतियोन क्या नाम था पेरिकतियोन यानि उसके पिता का नाम तो अरिस्तोन मा का नाम पेरिकतियोन पिता जो है अरिस्तोन वन्शावली से थे और प्राचिन राजाओं में जो वन्शावली होती थी उसमें पोसिदन देवता तक पहुंसती थी, यानि कहने का अर्थ है, कि अरिस्टोन की जो वनसावली है, वो युनान के जो पोशिदन देवता है, उस वनसावली में से माना जाता है, और इनकी मा का समन्ध होए, वो एथेंस के सुपरसिद कानौनों का निर्मान करने वाले सोलन के साथ था, उनकी मा ज वास्तिविक नाम था अरिस्तोप्लीज क्या नाम था अरिस्तोप्लीज इनका वास्तिविक नाम था अब इसका नाम प्लेटो के से पड़ा इसका कारण था कि इसके कंदे भरेवे थे चोड़े थे मतलब चोड़े कंदो वाला था और ब्लिस्ट था इस कारण क्या है कि उनका जो व्यायाम शिख्षत था उसको जो एक्सराइज करने वाला शिख्षत था उसको प्लातोन केते थे और प्लातोन का मतलब होता है चोड़ा चप्टा प्लातोन केते थे और दीरे-दीरे क्या हुआ कि इसका नाम प्लेटो पड़ दे और इसका सुद्ध युनानी उचारण ज अब पलाथून जो वह प्लाथव से बना है तो इया दीरे दीरे क्या है कि पलाथवन के स्तान्ग कालंतर में पले्टो सब्ड कपरियोग फोने लगा और उसे पलेटो नाम पढ़ गया और पलेटो के नाम से थीख्सित्य और विध्यात भी हो गया अब क्या हूआ जैसे मालक जन्म हो गया यूँ आवस्ताओं में अन्य यूकों की तरह उन्होंने भी सोचा कि बाली गोते ही में राजनिती में भाग लूँगा लेकिन इश्वर जो है कुछ अलग जाता था वो एक राजनिती के नहीं बच सका क्यों क्योंकि महान राजनिती दर्सन, दर्षणिक बरना था और जिस एतंस में पलेटों का जन्म हुआ था वह हैं युनान का सबसे एक महान नगर राज्य था यूनान का एक महान नगर राज्यों में था पलेटोंने एतंस और इस्पालटा के साथ, 30 वरसों तक युद जो चला था उस युद को लिए न पेलो पोनेशिया के युद्ध में उसने देखा था एथेंस से वो इस्पार्टा से हार गया था एथेंस जो है इस्पार्टा से युद्ध में लड़ते लड़ते हार गया था और एथेंस का वो निवासी था और परजातंत्र को चर्मोत कस से सोरनास की और गिरते वे और गु इसने परदातंत्र की कदम कमर ढूट गई यानि परदातंत्र है वह एक तरह से मत्या क्लाएब बच prisoner बृस्तिए उकर्षा ही 2004 में जैनक्रांद करें दूखा वितियों घ्लचा सब्सक्राइब करें जो भरोड़ातों कि निंद धर में chaustal उसमें प्लेट्टों क Penghria और वो राज दो इस्तापित करने वाले थी उनमें प्लेटो के निकर समंधी भी थे उन्होंने प्लेटो को भी शासन में भाग लएने के लिए आमंतृत किया लेकिन उन्होंने देखा कि वो 30 व्यक्ती क्रूर थे हिंसक थे दमन्पूर्ण थे उन लोगों की हिंसकता को और द तूसरी कुर्णति में क्या हुआ कि उन 30 वेक्तियों को मार गिराया उनका मंदल को समाट कर दिया और फिर से एक परदांत्र के स्थापना हो गई तो फिर क्या है कि खोल गराबा हुआ रह तपात हुआ शुरू में तो प्लेटो ने उनका स्वागत किया लेकिन सिख रही उसके कूकर्टियों से उबर करके उसने राज़िती से सन्यास ले लिए पिर क्या है इसे से वहाँ परजातंत्री की स्थापना हुई लेकिन परजातंत्री जो राजा था उसका भी सासम अच्छा नहीं था और उसे राज़िती से बहुत अधिक गरना हो गई और वो राज़िती से सन्यास लेकर के चला गया था इसी सासम अच्छा ने सुकरात को प्राणदंड की सजा दी थी सुकरांत आप जानते ही कि सुकरांत जो था सुकरांत आपके प्लेटो का गुरू था और इस गटना को प्लेटो के कोमल मस्तिस्क पर बहुत बड़ा प्रबाव डाल दी यानि अपने घुरू को जब मरते वे इस करांते के मातिम से देखा था तो उसने देखा कि बहुत गजब हो गया था मतलब यानि जो है वो इसने देखा कि ये राज़िती की कुछी काम की नहीं है और उस र गोशना की थी कि वो कुछ नहीं जानता जबकि प्लेटो अपने आपको सर्वत दिक ज्यानी समझता था यानि शुकरात एक इतना महान व्यक्तित को होता हुए भी वो ये कहता था कि मैं कुछ भी नहीं जानता लेकिन प्लेटो ये कहता था कि मैं सब कुछ जानता हूं और इतनी विभिन्ताओं के बावजूद भी सुक्रात की शिक्षाओं का प्लेटों ने प्लेटों को आकर्स्त किया यानि प्लेटों कर उसका असर हुआ और प्लेटों उसका शिश्य बना और उसके विचारों से सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ तो किसके विचारों से प्रभ मेरे लिए अच्छा नहीं है और वे सुकरात तो है उसका क्योंकि सुकरात का वो प्रदान सिश्य था और एथेंस की लोकतांत्रीक विवस्ता का सुकरात है वो विरोधी था इसलिए उसने देखा कि यह संकट मेरे उपर भी आ सकता है इसलिए उसने क्या किया, प्लेटो ने अपने कुछ मित्रों के साथ, समीप में एक नगर है, जिसका नाम है मेगरा एथेंस के नजदी की एक नगर है मेगरा, उन उस मेगरा में वो चला ग, और वहां तक वो 12 वर्सों तक Jahre 12 वर्सों तक उसने कोई सूचना तक नहीं भी 12 वर्ष तक उन्होंने देश देशांत्रों का भर्मन किया देश देशांत्रों का भर्मन किया और यानि देशों देशों में घुमता रहा वहाँ इस काल में उसको पाइथागोर्स भी मिला पाइथागोर्स के सिदान्तों का ज्यान उसे प्राप्त हुआ दासनेकों को सासन देखने का उसे मोग का मिला 387 पूर्म उसने इटली और सिसली में वो गया था सिसली के जो राजा थे सिराक्यूज उससे उसकी भेंट हुई सिसली के सिराक्यूज राज्ये में उसकी भेंट है वो किसे हुई दियोन से हुई सिसली में सिसली का जो सिराकूज का जह सिराकूज सिराकूज में एक दियोन नाम क्योंती थे दियोन से उसकी बैठोई दियोन बहुत बड़े एक सुसंस्क्रत प्रेक्ती थे और वहां के राजा का नाम का दियोनिशियस वहाँ के विद्वान का नाम तो दियोन और वहाँ के राजा जिसका नाम था दियोनिशियस अब क्या है कि वहाँ के राजा से भी उसकी पहेंट हुई उसकी और दियोन से भी दियोन बहुत बड़ा अच्छा एक सुस्कंस्तित राजा था और उसकी प्रेड़ना से वो दियोनी सियस को दार्षनिक सासक बढने को तयार तो गया, दियोन की, यानि सला से, किन्दु जब उसने रिपब्लिक के सिदान्तों का पाट पढ़ाते वे दियोनी सियस के अन्यार दिरंकु सासनिक कड़ी आलोजना की, तो वै उसकी शिक्षाओ उसे मुकरने लगा, उसने दियोनी सियस के लिए राजा तो, ये गुरू तो बनाता, शिक्षक बनाता, लेकिन उसने रिपब्लिक के सिदान्त पढ़ाने शुरू किये, गनतंतर के सिदान्त पढ़ाने शुरू किये, जो कि दियोनी सियस को अच्छा नहीं लगा, और क्या ह थी उसके जो चाटुकार थे चापलूस वेक्टी थे उसके राजदरबार में उन्होंने कहा कि ये दियोन जो है ये ठीक नहीं है और परिनाम यह हुआ कि दियोन को वहां से बिर्वासित कर दिया और दियोन इसी इस ने प्लेटो को भी इस्पार्टा के राजदूत को सूप जो है वहां से दिश्कासित हो गया और उस राजदूत को राजदूत ने प्लेटो को एक दास के रूप में खरीदा और फिर क्या है कि उस वो आगे जाकर के एजाइना टापू में प्लेटो को फिर से बेज दिया एजाइना टापू में क्या किया प्लेटो को बेज दिया तो इसलिए उसने एक वहां से टापू में बेज दिया और वहां टापू में खरीदने वाला जो था उसका पुराना मित्र एनिकेरिस जो था प्लेटो का पुराना मित्र उसने उसे खरीद करके और उसको मुक्त कर दिया और कहा कि तुम एथेंस वापर चले जाओ इससे ग्या जो धन है वो अनिकेरिस को उसका रुपया वापस लोटाना चाहा किन्तु उसके द्वारा धनराशी स्विकार नहीं करने पर धनराशी से एथेंस के बाहर अकादमी स्वाटी का बोल ले ली और यहां प्लेटों तीन सो त्याशी स्वी पूरू लगभग अपना शिक्षना ले खोल लिया जिसमें उसने अपने जिवन के सेश चार्ड़िस वर्स है वनोकिती तीन सो थ्याशी स्विंस ने क्या किया वहां पर जो है एथेंस के बार बाहर अक्र एक अकादमी स्वाटी का खोली थी वहां पर एक यूँ कैसे गई स्वाटी का खोल ले और इसकोल खोल करके बाकी के जो 40 वर्ष थे वो 40 वर्ष उसने वहीं पर विदाए थे अब जो प्लेटो ने जो यहां पर जो यह अकादमी खोली थी उस अकादमी के दो देशेते पहली जो था कि विसुद सोध का केंदर थी और दूसरा ये राजनिती और कला के पर्सिक्षन की पाट साला थी जिसे विदाये को राजनिता तैयार करने का दायत उसका निर्वा करना था उसने रेखा कि यहां पर मेरा काम यही रेगा प्लेटों के अकादमी में गणित और जामिती का अध्यान भी करवाया जाता था और इसी पर सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाता था। संसार के कोने कोने से विद्यारत जो है प्लेटों के करणों में विद्याजियन करने के लिए आया करते थे। वर ने वर मतलब जो बींद था यानि जो दुल्ला था उस दुल्ला ने गुरु शास्रिवाद देने के लिए जब वो लेने के लिए जब वो कमरे में गया तो उसने देखा कि प्लेटों चिर निद्रा में बिलेन हो चुका था। और राजाओं को दाशनिक बनाने वाला मृत्यू की रिपब्लिक में पहुच चुका था। 21 वर्स की आयोन उसका थे हम से हो गया था। प्लेटों की रचनाओं की बात करे तो ऐसा का जाता। wise प्लेटों द्वारा 36 या 38 वृस गरंद मने जाते हैं जिनमेंسे 28 गरंद है वो परमानिक माने गए हैं कितने माने गए हैं 28 क्रण्थ है वो प्रमानिक माने गए हैं उनमें से कुछ इस प्रकारे देखिए अपोलोजी क्रिटो यूथिफ्रो जोर्जियस मीनू प्रोटो गोरश सिंपोजियम फेडो और रिपब्लिक्स वाफिस इस्टर्श में लॉज ये जो लॉज ह वो अंध में उसने लिखी थी अब क्या है कि जैसे मानलो यह तो बार अक्रंथ है वो अपन देख सकते हैं प्लेटो के चिंतर की पदत्ति क्या थी प्लेटो के चिंतर में कौन सी पदत्ति सामिल थी प्लेटो ने बहुत सारी पदत्तियों का प्रियोग किया है जिससे द्व संबाद या दोनदात्मक पत्रची चिंतन की वह प्रनाली जिसके द्वारा प्रस्नौतर और तर्क वितर्च Admiral प्रकाण। संबाद प्रकाण। जिसका मलत द्वन्दात्मक चिंतन की पदत्ती भी उनके अधियर में सामिल थी और इस पदत्ती के द्वारा मस्टिश के विचारों को उतेजित कर उसे सक्योन मुख करने का प्रियास किया दाता है प्लेटो ने द्वन्दात्मक शेली को अपने गुरू सुक्राज से ग्रेन क किया था और द्वन्दात्मक पतत्ती का प्रियोग तीन उद्विश्यों से किया पहली बात तो सत्य का अनवेसर सत्य की खोज करने के लिए फिर सत्य की अभीविक्ति और सत्य का परचार करने के लिए तीसरा सत्य को परिवाशित करने के लिए कि सत्य क्या है तीन चीज़ो से मस्तिष इसपस्ट होने के बजाय भ्रांत हो जाता है यानि जब प्रशन प्रशन पूछे जाते हैं तो आजमी का दिमाग चक्रा जाता है अत्यदिक तरक वित-तरक से संकाओं का समादान नहीं उनके व्रदी होती है इस प्रकार उसने कहा कि यह जो है वो ठीक नहीं है प्रशन नाक्री पूदती है और इसमें क्या होता है कि जिस जिन तत्मों से उस चीज का निर्माण हुआ है पूरी संपूर वस्तों का ग्यान किया जाता है और इसका प्रियोग करते हैं इसने कहा था कि आत्मा को तीन आत्मा जो तीन निर्मान कारी तत्मों से विवेक इन से भी बज़ किया इनी तीनों तत्मों के प्रतक प्रतक अध्यन के आदार पर किसी व्यक्ति के सोभा पर निर्दरन किया है और इनी के आदार पर वे राज्ये के निर्मानकारी विवागों को तीन वागों में बाढ़ था है निर्मानकारी जो वरग है उसने कहा कि तीन व इनमें क्या है कि इनके समझ में विशे सूर्प से उलेकनी है फोनिशियन कता द्वारा प्लेटो यह समझाता है कि दासनिक सोने के बने होते हैं सेनिक चांदी के बने होते हैं, उत्पाद कांसे के बने होते हैं, यहां सिद्धे की प्रस्ण बन सकता है, फोनिशियन में वह समझाता है कि दार्षनिक सोने के होएं, सेनिक चांदी के हैं, उत्पाद कांसे के, सोने चांदी और कांसे सब्द का प्रियोग करके, और इसे तात सिद्दांत होते हैं जिनमे कुछ विशिक मिष्कर्स इसी कारण इस पद्दिक को घड़े जाते हैं फिर उसको आगे विशेष की और लगे जाते हैं और विशेष की और लगे जाकर कि फान के नेयम दिद्धारित कीजाते हैं प्लेटों ने अच्छे सासन के लिए कुछ सिदान्तों को जो आदार रूप में दिया है तो इसका मतलब है कि उसने इस पदती का उप्यूग किया है एक है सोदेशात्मक पदती, सोदेशात्मक का अर्थ होता है कि प्रते एक वस्तू का कोई उदेश्य होता है यहीं उस उदेश्य की प्राप्टी के लिए आदमी प्रयत्म करता है और वो प्रयत्म के और सतत अगसर रहता है दूसरे सब्दों में हम यह कह सकते हैं कि प्रते एक वस्तू की गती उसके उदेश्य से निरूपित होती है प्लेटो के चिंतर में उसके शिक्षा सिद्धामत का दासनिकारा सोदेशिता है और इसी प्रकार प्लेटो के अनुसार उसके प्रतेग वास्तुई ग्राजा का उतेशिय होता है आदस राजे की ओड़ को ना तो उमीद करता हूँ कि ये चीज आपके अच्छे समयाई है और यहीं तर पड़ेंगे इसके बाद हम प्लेटो की जो दूसरा भाग है दूसरे भाग में हम पूरा प्लेटो को पढ़ लेगे आज के लिए बस इतना ही जै ही जैवारत